नमस्कार, swarajya bharat देख रहे हैं आप और मैं सौरभ मिश्रा। बात करते हैं दिन भर की बड़ी खबरों की। सुपर साइक्लोन में बदल चुका है चक्रवात अम्फान, बंगाल और उड़ीसा में अलर्ट जारी। आपको बता दें, चक्रवाती तूफान अम्फान सुपर साइक्लोन में बदल चुका है। जानकारी के मुताबिक 19 मई को यह चक्रवात भीषण तबाही मचा सकता है। भारतीय मौसम विभाग यानी कि आईएमडी ने बंगाल की खाड़ी के ऊपर चक्रवाती तूफान अम्फान की तेज रफ्तार को देखते हुए पश्चिम बंगाल, उड़ीसा समेत कई राज्यों में अलर्ट जारी किया है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। प्रशासन ने नहीं किया क्वारंटीन, जंगल में रहने के लिए मजबूर हुए मजदूर। घर वापसी सुनकर ही एक सुखद एहसास होता है। अपने घर लौटना किसे अच्छा नहीं लगता, लेकिन कोरोना वायरस महामारी के नाते रिश्ते, समाज सब कुछ बदल चुके हैं। मजदूरों के लिए सरकारी सुविधा नाकाफी साबित हो रही है। बिहार के रुन्नी सैदपुर के शिवनगर में कुछ ऐसा ही नज़ारा देखने को मिला। गांव में मुंबई से पैदल चलकर आए प्रवासी मजदूरों को प्रशासन ने क्वारंटीन सेंटर भेजने से इनकार किया। प्रशासन ने इन लोगों को होम क्वारंटीन रहने की नसीहत दी। जब ये प्रवासी मजदूर अपने घर पहुंचे तो इनके परिजनों ने इन्हें घर में रखने से इनकार कर दिया। ऐसे में इन लोगों को अब जंगल में रहने के लिए विवश होना पड़ रहा है। तेज गर्मी से परेशान इन लोगों को छोटे बच्चों के साथ काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन इन लोगों का कहना है कि प्रशासन इनकी सुध नहीं ले रहा है। नज़र डालते हैं अगली खबर पर। कल से काम पर जाएगी पूरी दिल्ली, मगर बंद रहेंगे स्कूल, कॉलेज और मॉल, रेस्टोरेंट। कोरोना की वजह से लगे लॉकडाउन के चौथे चरण में दिल्ली में सारे सरकारी और निजी ऑफिस खुल जाएंगे। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने आज सोमवार को ऐलान करते हुए कहा कि सभी निजी ऑफिस कल से अपनी पूरी क्षमता के साथ खुल सकते हैं। आज lockdown 4 का पहला दिन है। एक दिन पहले ही केंद्र ने लॉकडाउन के दौरान रियायतें देने का अधिकार राज्य सरकारों को सौंप दिया था। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। देश में तीन हजार उनतालीस मौतें कोरोना से हो चुकी हैं। एक दिन में रिकॉर्ड एक सौ पैंसठ लोगों ने जान गंवाई। देश में मरने वालों की कुल संख्या तीन हजार के पार पहुंच गई। कोरोना संक्रमण की वजह से देश में मरने वालों की संख्या तीन हजार उनतालीस हुई। रविवार को एक दिन में रिकॉर्ड एक सौ पैंसठ संक्रमितों ने दम तोड़ा। अब तक एक दिन में हुई मौतों में यह सबसे ज़्यादा है। इससे पहले चौदह मई को सबसे ज़्यादा एक सौ छत्तीस लोगों की मौत हुई थी। रविवार को महाराष्ट्र में तिरसठ संक्रमितों की जान गई। यहाँ संक्रमण के रिकॉर्ड दो हज़ार तीन सौ सैंतालीस मामले सामने आए हैं। यहाँ मरने वालों का आंकड़ा एक हज़ार एक सौ अंठानवे हो गया है। अगली खबर यूपी से है। यूपी में श्रमिकों पर सियासत खेली जा रही है। एक हज़ार बस चलाने की प्रियंका गांधी की पेशकश को yogi सरकार ने स्वीकार कर लिया है। साथ ही साथ यह भी कहा है कि बसों, ड्राइवर और कंडक्टर की लिस्ट सौंप दी जाए। उसके बाद प्रियंका गांधी ने ट्वीट कर सरकार का धन्यवाद भी किया। लॉकडाउन के बीच दूसरे राज्यों से पलायन कर लौट रहे प्रवासी श्रमिकों के लिए कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी द्वारा एक हज़ार बस चलाने की पेशकश को yogi सरकार ने स्वीकार कर लिया। प्रियंका गांधी ने 16 मई को पत्र लिखा था। सोमवार को अपर मुख्य सचिव अवनीश अवस्थी ने पत्र जारी कर प्रियंका की पेशकश को स्वीकार करने की जानकारी दी। यह भी कहा कि बसों की सूची, ड्राइवर, कंडक्टर के नाम और अन्य विवरण उपलब्ध कराए जाएं, जिससे बसों का उपयोग प्रवासी श्रमिकों की सेवा में किया जा सके। आज की आखिरी खबर, सोने ने बजाई आर्थिक खतरे की घंटी, लॉकडाउन में गोल्ड का नया रिकॉर्ड। कोरोना वायरस की वजह से पूरी दुनिया में आर्थिक गतिविधियाँ थम गई हैं। जब तक कोरोना का कोई सटीक इलाज पता नहीं चल जाता, तब तक अर्थव्यवस्था की गाड़ी पटरी पर नहीं लौट सकती। इससे उबरने के तमाम उपाय किए जा रहे हैं, लेकिन स्थिति सुधरती हुई नज़र नहीं आ रही है। वहीं दूसरी ओर जब जब दुनिया में आर्थिक संकट गहराया है, सोने ने अपनी चमक बिखेरी है। एक बार फिर सोना रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच गया है। लगातार दूसरे दिन गोल्ड की कीमत में रिकॉर्ड उछाल देखने को मिला है। सोमवार को भारतीय शेयर बाजार में बड़ी गिरावट देखने को मिली। सरकार के 20 लाख करोड़ के आर्थिक पैकेज के बावजूद सोमवार को सेंसेक्स एक हज़ार अड़सठ अंक गिरकर तीस हज़ार उनतीस पर बंद हुआ, जबकि निफ्टी 313 अंक गिरकर 8,823 पर बंद हुआ। सबसे ज़्यादा बैंकिंग शेयर टूटे। आज की खबरों में इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी नए खबरों के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।